सबसे पहले तो यार जो लोग मुझे ये बोल रहे थे कि भाई आपकी जो बियर्ड है वो काफ़ी बड़ी हो गई है, काफ़ी खूंखार लग रहे हो, काफ़ी सारे मुझे comment आ रहे थे, तो मैंने देखिए अभी मैं सेव करा लिया हूँ यहाँ पर, काफ़ी अच्छे तरीके से मैंने सेव किया है, खुद से सेव किया है और आप देख सकते हो कि जो मेरा लुक है अभी कैसा लग रहा है comment में बताना। और आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको सिखाऊंगा कि आप किस तरीके से एक अट्रैक्टिव thumbnail, एक एक्सप्रेशन वाली thumbnail क्रिएट कर सकते हो, क्योंकि thumbnail को बनाने का काफ़ी सारा तरीका आपने देखा होगा, काफ़ी सारे तरीके आपने देख लिए होंगे यूट्यूब पर, लेकिन ये जो तरीका मैं आपको सिखाने वाला हूँ ये यूनिक तरीका है और बहुत ही अट्रैक्ट करेगा आपके व्यूअर्स को, आपके सब्सक्राइबर्स को। दोस्तों होता क्या है कि जब आप thumbnail को क्रिएट करते हो तो वहाँ पर क्या करते हो, कोई भी फ़ोटो उठा करके और अपने thumbnail पर चिपका देते हो। लेकिन आपको क्या करना है, सबसे पहले अपनी वीडियो शूट करनी है। जिस भी टॉपिक पर आप अपनी वीडियो को शूट कर रहे हैं, वीडियो शूट करिए और वीडियो शूट करने के बाद आप अपनी पूरी की पूरी वीडियो को एनालाइज करिए कि इस वीडियो में मैंने क्या सिखा रखा है और बेस्ट रिएक्शन मेरा इसमें क्या होना चाहिए। मतलब कहने का ये कि आपकी जो वीडियो है वो आपके thumbnail से ही एक्सप्रेस हो जाए, यानी कि आपके जो thumbnail पे आपका फ़ोटो लगा हुआ है उससे आपकी पूरे वीडियो का सिनेरियो पता चल जाए एक क्रिएटर को, एक यूट्यूबर को या फिर कोई व्यूअर्स हैं उनको ये चीज़ें पता लग जाए भाई कि हाँ इसने इस टॉपिक पर वीडियो बनाया है। और आप अपनी एक फ़ोटो से एक्सप्रेशन के हिसाब से एक्सप्रेशन दे करके लोगों को, अपने व्यूअर्स को ये बता सकते हो कि हाँ इस टॉपिक पर मेरी वीडियो है और वो काफ़ी अट्रैक्टिव होता है आपकी thumbnail पर। कहने का मतलब ये भाई कि आप अपनी वीडियो में एक ऐसा thumbnail फ़ोटो लगाओ, मान लीजिए जो thumbnail आपने क्रिएट करा है वहाँ पर जो अपनी फ़ोटो को यूज़ करते हो तो उस फोटो को उस वीडियो के हिसाब से एक ऐसा आप रिएक्शन दीजिए वहाँ पे अपनी फ़ोटो में, एक ऐसा रिएक्ट करिए कि काफ़ी अट्रैक्ट लगे और ये लगे कि भाई ये वीडियो किस टॉपिक पर है और कैसे इसने इस वीडियो को बनाया है। कहने का मतलब ये कि आपकी thumbnail से ही आपने आपके व्यूअर, कहने का मतलब कि आपके thumbnail पर जो फ़ोटो लगा है उस फोटो से ही आपके व्यूअर को ये पता लग जाए कि हाँ भाई इस बंदे ने इस टॉपिक पर वीडियो बना रखा है। और ये काफ़ी यूनिक चीज़ मैं आपको सिखा रहा हूँ, कोई भी नहीं करता इस तरीके से, पूरे यूट्यूब पर आप देख लेना कोई भी बंदा इस तरीके से चीज़ें नहीं सिखाता आपको। वो यूज़ करते हैं अपने thumbnail पर, लेकिन वो आपको ये चीज़ें नहीं सिखाते हैं, क्योंकि अगर आप भी सीख जाओगे तो फिर उनका क्या मतलब बनेगा यूट्यूब पर। तो यही चीज़ें हैं आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको सिखाऊंगा, पूरा फुल ट्यूटोरियल बताऊंगा कि किस तरीके से क्या क्या चीज़ें करनी है। और यहाँ पर thumbnail वगैरह बनाना तो आपको आता ही होगा, आप क्रिएटर हैं तो आपको अच्छे तरीके से thumbnail बनाना आता होगा। लेकिन यहाँ पर जो मेन पॉइंट वाली चीज़ है ये यही है कि thumbnail में एक ऐसा Expressive फ़ोटो लगा दो कि जो व्यूअर्स हैं उनको आपकी फ़ोटो से ही पूरा चीज़ें पता, मतलब पूरी चीज़ें पता लग जाए आपके फ़ोटो से कि हाँ इस वीडियो में ये ये चीज़ें होने वाली हैं। और आप ऐसा एक्सप्रेशन दो अपने वीडियो में, अपने फ़ोटो में, अपने thumbnail पर कि आपके जो व्यूअर्स हैं वो अट्रैक्ट हो जाएं और उनको ये समझ में आ जाए कि हाँ इस वीडियो में ये ये चीज़ें सिखाई गई हैं। इससे क्या होता है कि आपकी जो ऑडियंस है वो कंफ्यूज नहीं होती है कि आखिर ये किस चीज़ पर वीडियो बना रखा है, क्योंकि आप लोग चाहे क्लिक बेट करते हो चाहे कुछ भी ऐसे ही वीडियो में लिख देते हो, वहाँ पर समस्या होती है, क्योंकि क्योंकि क्लिक बेट आजकल सब करते हैं और ऐसे में जो व्यूअर्स हैं उनको थोड़ा सा बोरिंग सा लगता है कि भाई ये जो है ये फेक होगा, इसलिए मैं इस पर क्लिक नहीं करूँगा। लेकिन यहाँ पर जब आप अपना एक रिएक्शन दे करके फ़ोटो लगाओगे ना तो काफ़ी अच्छा रहेगा। मान लीजिए एग्जांपल के लिए मैंने एक वीडियो क्रिएट किया कि आपसे ऐसे चैनल मोनेटाइज नहीं होंगे, तो मेरा एक्सप्रेशन क्या रहेगा कि ऐसे करके कि मतलब एक एक्सप्रेशन देना है आपकी बॉडी के हिसाब से, आपकी बॉडी लैंग्वेज के हिसाब से एक्सप्रेशन को क्रिएट करना है ताकि आपके जो व्यूअर्स हैं वो अट्रैक्ट हो सकें और आपकी वीडियो पर आ सकें। मान लीजिए कि मैंने बनाया कि how to create YouTube thumbnail, मान लीजिए मैंने ये वीडियो क्रिएट किया। अब हाउ टू मतलब कैसे, कैसे का मतलब आप एक एक्सप्रेशन दे सकते हो कि इस तरीके से, मतलब कैसे, मतलब कैसे बनाए थंबनेल, तो थोड़ा सा एक्सप्रेस करिए अपने बॉडी से एक्सप्रेस करिए और उसी फ़ोटो को आप लगाइए एंड फिर देखिएगा आपकी जो थंबनेल है वो काफ़ी अट्रैक्टिव और काफ़ी कूल लगने वाली है। तो इस ट्रिक का आप यूज़ करिए, मैं भी इस ट्रिक का यूज़ करता हूँ। सबसे पहले आप एक्सप्रेशन दे करके उस वीडियो के रिगार्डिंग आप एक फ़ोटो क्लिक कर लीजिए। फ़ोटो आपकी साफ़ होनी चाहिए, ये नहीं कि फ़ोटो में इधर उधर कलर है या फिर आप ज़्यादा कलर ग्रेडिंग कर रहे हो फ़ोटो में तो ख़राब हो जाए, बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं करना है आपको। फ़ोटो एकदम नेचुरल होनी चाहिए एंड उस पर आपको एक रिएक्शन देना है। पूरी वीडियो को आप देख लो, फिर एक बेस्ट रिएक्शन अगर आपने अपने वीडियो में ही दिया है तो उसको आप वहाँ से स्क्रीनशॉट ले लो, या फिर अगर आपने नहीं दिया है तो आप एक फ़ोटो क्लिक कर लो अलग से रिएक्शन की और उसको लगाओ, फिर देखना आपकी थंबनेल पर चार चांद लग जाएंगे और काफ़ी अट्रैक्टिव आपकी थंबनेल यहाँ पर लगने वाली है। सो गाइस, यहाँ पर मैं कोई ट्यूटोरियल तो नहीं बताऊंगा, लेकिन आपको एक आइडिया दे दिया हूँ, एक ओवरव्यू दे दिया हूँ और आप लोग इस तरीके से थंबनेल को क्रिएट कर सकते हो। सो आशा करता हूँ कि वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना। और ये वीडियो मैं काफ़ी मेहनत से क्रिएट कर रहा हूँ क्योंकि मेरा जो मोबाइल फ़ोन है वो अच्छे तरीके से वर्क नहीं कर रहा है। फिर भी दो चार पाँच घंटे मैं अपना जो है समय यहाँ पर व्यतीत करके और वीडियो को क्रिएट कर रहा हूँ, तो प्लीज़ वीडियो को शेयर भी कर देना। चलिए गाइस, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.